काजू बादाम से भी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है सर्दियों में इस चीज़ का सेवन। सर्दियों में काजू और बादाम से भी ताकतवर एक बहुत ही अच्छी और सस्ती चीज़ होती है और लोग इसे बड़े चाव से खाते हैं। इसके सेवन से हमारी सेहत काफ़ी अच्छी रहती है और इस चीज़ के अंदर भरपूर मात्रा में विभिन्न प्रकार के पोषक तत्व पाए जाते हैं। इस चीज़ का नाम है मूंगफली। और आज हम आपको मूंगफली खाने के क्या क्या फ़ायदे होते हैं, उसके बारे में विस्तार से बताने वाले हैं। मूंगफली खाने के फ़ायदे। मूंगफली का सेवन बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं करना चाहिए। जो लोग नियमित रूप से 100 ग्राम मूंगफली का सेवन करते हैं, उन लोगों को सर्दियों में कब्ज की समस्या नहीं होती। मूंगफली के अंदर फाइबर और कैल्शियम तथा मैग्नीशियम जैसे तत्व पाए जाते हैं, जो हार्ट के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। शुगर की बीमारी को दूर करने के लिए, कोलेस्ट्रॉल को दूर करने में फ़ायदेमंद, एनीमिया की बीमारी को दूर, गर्भावस्था में फ़ायदेमंद, हड्डियों को मज़बूत बनाए। मूंगफली का सेवन गर्भावस्था में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसके अंदर वह सभी पोषक तत्व पाए जाते हैं जो बच्चे और माँ दोनों के लिए लाभदायक होते हैं। लेकिन यह बात ज़रूर ध्यान में रखें कि मूंगफली गर्म होती है, इसलिए इसका ज़्यादा सेवन बिल्कुल ना करें। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी, हमें अपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। धन्यवाद।